हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों, दुनिया में आपको कई पुरानी चीजें मिल जाएंगी जो हजारों साल पहले बनी थी। इनमें से कई चीजों को कई तरह के बदलाव भी आए हैं, लेकिन कुछ चीजें ऐसी भी हैं जो इतिहास के पन्नों को अपने साथ अभी तक रखी हुई है। ऐसा ही एक होटल Japan में है जिसमें आज तक कुछ बदलाव नहीं आया है। जैसा वो इतिहास में था, आज भी वो ऐसा ही है। इस होटल ने अपने इतिहास को वैसे का वैसे ही बरकरार रखा है। बता दें कि यह होटल दुनिया का सबसे पुराना होटल माना जाता है। दोस्तों, इतना ही नहीं, Guinness book of world records में इस होटल का नाम भी शामिल है। Japan के इस पुराने होटल का नाम Nisiyama Onsen Keiunkan है। साल 705 में फुजिवारा महितो नाम के एक व्यक्ति ने इस होटल को बनवाया था। इसका मतलब यह है कि यह होटल लगभग 1300 साल पुराना है। आज इस होटल को उनके परिवार के 52वीं पीढ़ी चला रही है। मित्रों, पूरी दुनिया से इस होटल में लोग आते हैं, साथ ही मशहूर हस्तियां भी होटल में आते हैं। आलीशान गर्म झरनों के लिए यह होटल फेमस है। बाकी होटलों से यह झरने इसे अलग बनाता है। इस होटल के एक तरफ खूबसूरत नदी और दूसरे तरफ वही घना जंगल है। यहाँ का शानदार नज़ारा आपको होटल के कमरे की खिड़कियों से देखने को मिल जाएंगे, जिसके बाद आपको यहाँ से जाने का बिल्कुल भी मन नहीं करेगा। मित्रों, इस होटल में कुल सैंतीस कमरे हैं और होटल के एक कमरे का किराया लगभग तैंतीस हजार रुपये है। होटल का नवीनीकरण समय-समय पर होता रहता है और इस होटल का आखिरी नवीनीकरण साल उन्नीस सौ संतानवे में आखिरी बार हुआ था। दोस्तों, आज का ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।